Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi. Previous videos में हमने देखा पाठ तीन कवि देव द्वारा रचित सवैया और कवित। उसके बाद हमने देखा प्रश्न उत्तर, एनसीईआरटी बुक्स में जो प्रश्न उत्तर दिए रहते हैं पीछे, बुक के पीछे, है ना, उनको हमने सॉल्व किया और साथ ही साथ उससे संबंधित जो भी अलंकार, काव्य सौंदर्य, भाषा सौंदर्य, भाव स्पष्ट, अर्थ स्पष्टीकरण, इन सबको भी जाना, समझा, सुना, सुना ना। अब हम चलते हैं हमारी कक्षा दसवीं की ही क्षितिज भाग दो के पाठ तीन के ही एमसीक्यूज पर। ओके, बहुविकल्पीय प्रश्न जो कि परीक्षा में मुख्य भूमिका निभाते हैं आगामी परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में। तो इन प्रश्नों को आप ध्यान से देखिएगा, समझिएगा और उत्तर भी दीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं पाठ तीन देव द्वारा रचित payani Nupur Manju Baje, ओके, उसी के बहुविकल्पीय प्रश्न। सबसे पहला जो प्रश्न है वो है देव कैसे कवि हैं? बताइए। कवि देव जो कि रीति काल के प्रमुख आधार स्तंभ माने जाते हैं, जिनका जीवन परिचय भी हमने देखा Previous Video में, है ना, उनकी रचनाएं पढ़ी, समझी। अब आप बताइए कि वो कैसे कवि हैं? क्या वे छायावादी कवि हैं? क्या वे दरबारी कवि हैं? क्या वे आशावादी कवि हैं? या इनमें से कोई भी नहीं है? छायावादी यहां पर नाम आया है तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि छायावादी क्या होते हैं। वैसे यदि आपने ध्यान दिया होगा तो Previous वीडियोस में छायावाद की छोटी सी झलक आपको बताई गई थी मेरे द्वारा, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि छायावाद है क्या, छायावादी कवि किसे कहते हैं और उन्हें छायावादी कवियों में क्यों रखा गया है, ठीक है। छायावाद क्या है? किसी, ऐसा नहीं है कि किसी पेड़ की छाया में बैठकर लिखा और छायावाद हो गया है, पेड़ों से संबंधित, प्रकृति से संबंधित। तो क्या है, ध्यान से सुनिएगा, ये प्रश्न बहुत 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 महत्वपूर्ण है। छायावाद, छायावाद का अर्थ होता है जो भी कवि या रचनाकार अपने अंतर्मन के भावों को, भावनाओं को, विचारों को प्रकृति के साथ अर्थात बाहरी तालमेल बिठाकर मन के भाव और प्रकृति में जो हो रहा है, जो घटित हुआ है, उसका तालमेल बिठाकर जब रचना की जाती है तो उसको छायावादी कहा जाता है। और छायावादी कवियों में चार प्रमुख आधार स्तंभ माने जाते हैं। तो आपको इसका उत्तर पता ही चल जाएगा कि देव छायावादी कवि हैं या नहीं। सबसे पहला पंत।
पंत कौन? सुमित्रा नंदन पंत। छायावादी कवि में पंत सुमित्रा नंदन पंत। प्रसाद जयशंकर प्रसाद, ठीक है, पंत प्रसाद वर्मा, महादेवी वर्मा। निराला सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है। तो पंत प्रसाद वर्मा निराला, आप इस तरह से याद कर लीजिए, पंत प्रसाद वर्मा निराला, ये छायावादी चार आधार स्तंभ हैं। क्या देव का नाम आया छायावादी में? नहीं आया। इट मींस कि देव नहीं है छायावादी कवि, ठीक है। तो यहां पर अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं इसका उत्तर सही क्या है। दरबारी, क्योंकि वो दरबार में गाते थे और हमने देखा था उनके जीवन परिचय में, देखा था, याद आया? बहुत सही, वेरी गुड। अगला प्रश्न है, कवि ने चांदनी की कल्पना किसके रूप में की है? बताइए, चांदनी की जो कल्पना की थी कवि ने, कैसा माना था उसको? सुधा मंदिर, देव मंदिर, सौंदर्य महल या इनमें से कोई भी नहीं? क्या था बताइए? सुधा मंदिर, अमृत के समान सफेद एकदम, क्या वो था? या किसी देव का मंदिर था, या फिर सुंदरता से भरा सौंदर्य महल था, या कोई भी नहीं था? याद आया? हाँ, यस, बताइए, याद आया? बहुत सही, सही है। सुधा मंदिर, कवि ने चांदनी की कल्पना को सुधा मंदिर की तरह माना है। अगला प्रश्न है, किसकी जगमगाहट राधा की सखियों की तरह लग रही है? <laughs> याद आ गया? आया? जल्दी से उत्तर दीजिए। बहुत सही, किसकी? बल्ब की, सूर्य की, सौंदर्य की या तारों की? सखी, सखियां, जो राधा थी उसकी सखी राधा चांद, चांद को माना था या चंद्रमा से राधा की तुलना की गई थी या राधा से चंद्रमा की तुलना की गई थी? तो चांद के अलावा कौन टिमटिमाते हैं? यस, बहुत सही, तारों की। वेरी गुड, बहुत सही जवाब। अगला प्रश्न है, कृष्ण को किसकी भांति सजा धजा दिखाया गया है? श्री कृष्ण को इस पाठ में, इस कविता में, सवैये में कवि ने कैसा सजा धजा दिखाया है? एक नायक की तरह, नायक हीरो, हीरो की तरह, देव या भगवान की तरह, देवताओं की तरह, दूल्हे की तरह, या कोई भी नहीं? बताइए कैसे रूप सौंदर्य का वर्णन हुआ है? दूल्हे की तरह। Very good, clap for yourself, very nice, well done. चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ।
कृष्ण के चरणों में क्या सुशोभित हैं? क्या उनके चरणों की शोभा और बढ़ा रहे हैं? पुष्प, फूल, सुमन, नूपुर, अर्थ पता है नूपुर? खड़ाऊं या कोई नहीं? यस यस, वेरी गुड बेटा, नूपुर बहुत सही, very good, Nupur is the right answer. चलते हैं, कृष्ण कैसा वस्त्र धारण किए हुए हैं? श्री कृष्ण जब दूल्हा रूपी सजे हैं तो वो कैसे वस्त्र धारण किए हैं? काला, सफेद, लाल या पीला? कैसे वस्त्र धारण किए हैं? हम्म, बोलिए। यस, बहुत सही, पीले वस्त्र धारण किए हुए हैं श्री कृष्ण। अब देखिए आगे चलते हैं हम। किसकी आंखें चंचलता और शरारत से भरी हैं? बड़े बड़े दृढ़ चंचल, पढ़ा था हमने कभी में, कविता में, कवित्व में, कृष्ण के, राधा के, मीरा की या शिशु की? बोलिए। <laughs> राधा के, कृष्ण के? Right answer, very good, very well done बेटा, बहुत सही, कृष्ण के। अगला प्रश्न है, कृष्ण कमर में क्या पहने हुए हैं? कमरधनी, डोरी, माला या कुछ नहीं? कमर में क्या पहने हुए हैं? कटी किंकनी की धुन की मधुराई, बताइए। यस, कमरधनी। अगला प्रश्न है, चांदनी रात में कौन सा आ, कौन दर्पण सा प्रतीत हो रहा है? दर्पण की तरह स्वच्छ निर्मल दर्पण कौन हो रहा है? आकाश, तारे, चांद या जल? क्या चांद हो रहा है स्वच्छ निर्मल दर्पण की तरह? देखते हैं, आकाश, <laughs> बहुत सही, वेरी गुड, वेरी नाइस। तो यहां पर जो आकाश है, सब चारों तरफ चांदनी छाई हुई है, तो जो सारा आकाश है वो एक दर्पण की तरह स्वच्छ नजर आ रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न, कवि ने चांदनी रात की सुंदरता को किन रूपों में देखा है? कौन कौन से रूपों में, मतलब चांदनी रात की सुंदरता से आ, क्या उपमा दी उन्होंने, क्या माना है? आकाश में स्फटिक शिलाओं से बने मंदिर, संगमरमर से बने मंदिर की तरह, दही से छलकते समुद्र के रूप में, या दूध की झाग से बने फर्श के रूप में, या ये तीनों के तीनों उपर्युक्त सभी। बताइए, कवि ने चांदनी रात की सुंदरता को कैसा माना है? हम्म, बताइए। संगमरमर की तरह है, दही से छलकते झाग की तरह है, समुद्र के रूप में, या दूध के झाग की तरह? याद आया? बहुत सही। यस, ये सब कुछ कवि ने चांदनी रात की सुंदरता को इन रूपों में देखा है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, आप जवाब दीजिएगा, मैं नहीं बताऊंगी। मदन महीप में कौन सा अलंकार है? मैं तो नहीं बताने वाली भाई, आज आपको ही पता चला लगाना होगा, क्योंकि अलंकारों का वर्णन हम कर चुके हैं, आप सुन चुके हैं। ठीक है, मदन महीप में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, रूपक, अनुप्रास एवं रूपक या उपमा? आप, हाँ हाँ हाँ, आप ही बताइए, बताइए, अनुमान लगाइए, <laughs> या फिर थोड़ा सा हमारा Previous Video देख लीजिए और समझ में आ जाएगा। यदि नहीं याद आ रहा है तो बोलिए जल्दी। अच्छा, किसी ने कहा अनुप्रास क्योंकि मां, मां और मां रिपीट हो रहा है इसलिए अनुप्रास। दूसरा ऑप्शन देख लीजिए, रूपक भी है। तीसरा भी देख लीजिए, अनुप्रास एवं रूपक, कहीं दोनों तो नहीं? बहुत सही बेटा, बहुत सही। इसका आंसर होगा ग, इसमें अनुप्रास भी है और रूपक ही है। ठीक है, मदन महीप, मां मां की आवृत्ति के कारण अनुप्रास है और मदन को ही महीप कह दिया है, महीप को ही मदन कह दिया है, उपमा और उपमेय समान हो गए हैं, इसलिए अनुप्रास और रूपक दोनों है। बहुत बढ़िया, वेरी वेल डन। अगला प्रश्न, प्रातः काल होने पर बालक रूपी बसंत को कौन जगाता है? अब तो आप बताएंगी, जल्दी बताइए कौन जगाता है? कौआ, मोर, तोता या गुलाब? ऐसे कौन? गुलाब चटक कर खिलता है। वेरी वेल डन, बहुत सही जवाब। अगला प्रश्न है, उतारो करे राई नोन का अर्थ क्या है? राई और नोन को उतारना, किसी ट्रक में भरे हुए हैं राई और नोन, उसको उतार उतार रहे हैं, हम ले जाएंगे बहुत दूर तक, ऐसा कुछ? या राई नोन नमक के द्वारा बच्चे के सिर के चारों ओर घुमाकर नजर उतारना, या कपड़ों पर लगे राई नोन के दाग उतारना, या इनमें से कोई भी नहीं। बताइए क्या लगता है आपको कि उतारो करे राई नोन में क्या बताया है? राई नोन को किसी ट्रक से उतारा जा रहा है, या राई नोन के द्वारा बच्चे की सिर के चारों तरफ घुमाकर नजर उतारी जा रही है? बहुत सही, very good, very well done बेटा। बिल्कुल, राई और नोन को बच्चे द्वारा आ, नमक के द्वारा बच्चे के सिर के चारों ओर घुमाकर नजर को उतारना। ठीक है, अगला प्रश्न, डार द्रुम डैश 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 चटकारी दे, इस कवित्त में निहित रस का नाम लिखिए। अब तो आप ही बताएंगे, मैं नहीं बताने वाली कि डार द्रुम चटकारी दे इस कवित्त में निहित रस, कुछ कुछ रसों का नाम आपने सुना होगा, अब सोच रहे होंगे मैम अलंकार तो आ गए, रस तो बताया ही नहीं आपने, हम कैसे बताएं आंसर? <laughs> फिर भी हमने जो रस इसमें है उस रस की चर्चा की थी। क्या ये वात्सल्य रस है? क्या ये श्रृंगार रस है? क्या ये भक्ति रस है? क्या ये शांत रस है? इसमें किस रस की चर्चा की गई है? कहीं वात्सल्य तो नहीं? वात्सल्य रस कहां होता है? जहां मां की ममता, मां का स्नेह या मां का दुलार अपने बच्चे के प्रति दर्शाया जाता है। तो क्या इस कवित्व में कुछ ऐसा हो रहा है? बोलिए। हाँ बेटा आप ही बोलिए। हम्म, वेरी वेल डन, बिल्कुल सही जवाब। आपने देखा वात्सल्य रस, क्योंकि यहां पर छोटा सा वसंत रूपी बालक और उसकी नजर उतार रहे हैं प्रकृति। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आ, अब इसमें देखेंगे आप आ, डार द्रुम पलना, डार द्रुम डैश डैश चटकारी दे, कवित्व में कौन सा गुण है? ठीक है, डार द्रुम चटकारी दे कवित्व में कौन सा गुण, गुण गुण कौन सा है? प्रसाद गुण है, माधुर्य गुण है, ओज गुण है या निर्गुण है? कोई गुण ही नहीं है। बताइए। डार द्रुम पलना बिछावे नभ पल्लव के, क्या लगता है आपको कौन सा गुण होगा? प्रसाद, माधुर्य, ओज या कोई सा भी नहीं, निर्गुण? हाँ, यस, बिल्कुल माधुर्य, क्योंकि इसमें मधुरता दिखाई है। ठीक है, अगला प्रश्न है, डार द्रुम चटकारी दे पद की भाषा कैसी है? ये तो मैं आपको Previous Video में कई बार बता चुकी हूं कि किससे संबंधित भाषा कौन सी होगी और किससे संबंधित कोई भी रचना होगी तब भाषा कौन सी होगी। अब तो आप ही बताएंगे, बताइए। अवधि है क्या? क्या ब्रजभाषा है? क्या बुंदेलखंडी है या भोजपुरी है? कृष्ण से संबंधित पाठ है, कविता है, कवित्व है, सवैया है, है ना? तो कौन सी भाषा होगी? ब्रज भाषा, याद रखिएगा हमेशा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देव के कवित्व में फटिक शिला, फटिक का अर्थ है, फटिक फटना, फैलना, गले पड़ना, स्फटिक एक तरह का सफेद बहुमूल्य तथा पारदर्शी पत्थर। देव के कवित्व में फटिक सिलानी सुधार्यो सुधा मंदिर, ऐसा कुछ एक पंक्ति है हमारी। तो क्या फटना, फैलना, गले पड़ना या स्फटिक एक तरह का सफेद बहुमूल्य तथा पारदर्शी पत्थर, ट्रांसपेरेंट? यस, बहुत सही जवाब दिया आपने, घ, घ इज द राइट आंसर। अगला प्रश्न है, फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? फिर प्रश्न आप सही पूछती हूं मैं, बताइए कि फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, कोई वाचिक शब्द नहीं दिख रहे हैं, किस पर क्या आरोपित हो रहा है, ना कुछ उपमान दिखाई दे रहा है, ना कुछ उपमेय भेद नजर आ रहा है, तो कौन सा क्या होगा? रूपक और श्लेष है क्या? श्लेष शब्द अलंकार है, लेकिन यहां तो अर्थ पर समझ में आ रहा होगा शायद। क्या उपमा और रूपक है? क्या अनुप्रास और उपमा है, या फिर उत्प्रेक्षा और अनुप्रास है? बताइए। फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, यस स्पष्ट है। अब बताइए बेटा, आप जल्दी बताइए, रूपक और श्लेष है क्या? कट कर दूं? ओके, कर दिया आपके कहने पर। क्या उपमा और रूपक है? है क्या? कुछ कह रहे हैं नहीं, कुछ कह रहे हैं हाँ। चलो इसको भी ऐसा भी कर देते हैं, कुछ कह रहे हैं हाँ, मतलब फिफ्टी परसेंट आ रहा है आप लोगों का आंसर, फिफ्टी फिफ्टी। ठीक है, अब चलते हैं अगला, अनुप्रास और उपमा, इसको कह रहे हैं बहुत लोग, डबल टिक कर देते हैं इस पर। उत्प्रेक्षा एवं अनुप्रास, उत्प्रेक्षा के लिए वाचिक शब्द है ही नहीं इसमें, तो इसको कट कर देते हैं। देखते हैं सही आंसर किसका सही होता है। बहुत सही, very good, very well done बेटा। अनुप्रास और उपमा, क्योंकि सा वर्ण की आवृत्ति भी है <coughs> और सो के जैसा के समान उपमा अलंकार भी है। Very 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 well done, बहुत सही। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। भीति का तत्सम रूप क्या है? भीति का तत्सम रूप क्या है? भीतर, भीति, भयंकर या भीत? बताइए। भीति क्या है? भीतर, भीतर मतलब समझते हैं अंदर, भीतर चले जाओ मतलब अंदर चले जाओ, नहीं हटा देते हैं आपके कहने पर। भित्ति, दीवार टाइप कुछ, क्या यही है? हम्म, ओके। भयंकर, भयंकर तो नहीं होगा क्योंकि माधुर्य गुण है इसमें, बहुत सही। <coughs> भीत। अब देखते हैं आपका अनुमान कितना सही और कितना गलत होता है। भीति is the right answer, very well done बच्चों, बहुत अच्छा किया आप लोगों ने। आगे चलते हैं। आ, लिखा है दूध कोसो फेन। अब ध्यान से सुनिएगा, दूध कोसो फेन, यहां किस अलंकार का प्रयोग है जल्दी बता दीजिए, seconds, within seconds. Yes, बहुत सही जवाब आ रहा है, देखते हैं सही है या नहीं। उपमा, क्योंकि सौ के जैसा, के समान, सा, सदृश, तो उपमा अलंकार ही होगा, इसमें हमें अधिक सोचना ही नहीं है। ठीक, अगला चलते हैं। प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सौ लगत चंद्र, इस पंक्ति में किस अलंकार का प्रयोग हुआ है? बताइए जल्दी, हमने चर्चा की थी की थी हमने, देखते हैं। प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद्र, प्रतीप या व्यतिरेक, क्योंकि जहाँ उपमान को उपमेय, उपमेय को उपमान मान लिया जाता है, वहाँ व्यतिरेक या प्रतीप अलंकार होता है। <coughs> अगला प्रश्न है, राधा में खाली स्थान दिया है यहाँ पर, फूल की सुगंध मिली हुई है, किस फूल की विशेष रूप से चर्चा की गई थी? याद कीजिए, मल्लिका का फूल, चमेली का फूल, चंपा का फूल या गुलाब का फूल। एक पंक्ति बहुत स्पष्ट रूप से दिखी थी और उसकी चर्चा भी हमने की थी Previous Video में। यदि आपने सुना है तो उत्तर बता पाएँगे। मल्लिका के फूल की, बहुत सही, वेरी गुड। अगला प्रश्न, युवती कैसी प्रतीत हो रही है? चाँद सी, फूल सी, तारे सी या गुलाब सी? कैसी प्रतीत हो रही है? चाँद सी, हाँ ओके कर देते हैं। फूल सी, नो। तारे सी, कुछ कह रहे हैं यस, कुछ कह रहे हैं यस। अब देखते हैं किसका कौन सा सही होता है। तारे सी युवती, क्योंकि जो युवतियाँ हैं, जो नायिका हैं, वो तारों की समान सखियाँ, ठीक है, प्रतीत हो रही हैं। तो अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। देव का जन्म कब और कहां हुआ? देव, कवि देव, देवदत्त जी, और इनका जीवन परिचय हमने इससे पहले वाले Video में देखा था, Previous Video में, है ना। उससे पहले हमने देखा था आ, एम, आ, मतलब पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तर, ठीक है, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। उससे पहले जब हमने कविता और कवित्त और सवैये पढ़ना शुरू किया था, तब कवि परिचय भी पढ़ा था। अब देखते हैं आपको कितना याद है। देव का जन्म कब और कहां हुआ था? सन 1673 इटावा में, या सन 1773 में इटावा में, या 1673 में इटावा इलाहाबाद में, या 1773 वाराणसी में। देखते हैं। हम्म, ओके, का चले चलते हैं। अच्छा, आपने कहा खा, ये भी देख लेते हैं, ये नहीं, ओके, देखते हैं दोनों में से क्या सही है। यस, इसमें बिल्कुल भी इटावा में तो हुआ था, लेकिन बेटा सन को ध्यान से देखिएगा आप, 1673 में हुआ था, 1763 में नहीं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, 1673 में हुआ था जन्म, किसका? कवि देव का। अगला प्रश्न, देव की कविता का प्रमुख विषय क्या है? किस तरह की कविता है? क्या कोई हास्य कविता है, व्यंग है, हास्य और व्यंग है? क्या इसमें कोई राजनीति है? बताइए। क्या इसमें श्रृंगार है, मतलब सुंदरता है, श्रृंगार है, प्रेम है, सौंदर्य का वर्णन है, या युद्धों का सजीव वर्णन है? क्या लगता है आपको? हास्य नहीं है, राजनीति भी नहीं है, श्रृंगार तो लग रहा है, युद्ध का भी वर्णन नहीं है। चेक करते हैं। बहुत सही जवाब, वेरी नाइस। अब देखिए यहां पर हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। payani नूपुर डैश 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 देव सहाई सवैये में कृष्ण का कैसा वर्णन किया गया है? कैसा वर्णन किया है? क्या सामंती वैभव का किया है? सामंत शाह यानी राजा महाराजा होते हैं सामंत शाह, एकदम अलौकिक रूप का, साधारण बाल रूप का या चमत्कारिक रूप का? यहां पर आप कंफ्यूज नहीं होंगे। वसंत के रूप की वर्णन नहीं किया, मतलब वसंत रूपी प्रश्न नहीं है, कृष्ण के कौन से रूप का वर्णन है वो प्रश्न है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। सामंती वैभव का, ओके, अलौकिक रूप का, हम्म, ये किसी ने कहा, ये ऐसा देखते हैं सामंती वैभव का, क्योंकि उनकी राजसी ठाटबाट दिखाया जा रहा है, दूल्हा बने हैं वो। अब जिसके पास धन दौलत या लक्ष्मी की कृपा नहीं होगी वो अच्छे से कैसे सज धज पाएगा? राजा थे कृष्ण तो अच्छे से सजे कृष्ण, ठीक है। तो जो आंसर है वो है सामंती वैभव का, ठीक है बेटा। जब आपको कविताएं पढ़ाई जाती हैं तो व्याख्या को ध्यान से सुना करिए, और जहां कहीं भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करिए। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मंद हसी मुख चंद जुनाई में निहित अलंकार का नाम लिखिए। फिर से अलंकार, अब तो मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी, अब तो आप ही बताएंगे। बताइए, मंद हसी मुख चंद जुनाई, ये पंक्ति प्रश्न उत्तर में भी एनसीईआरटी सॉल्यूशन में भी आई थी, इसलिए अब मैं तो नहीं बताने वाली। बताइए, यमक है, रूपक है, उत्प्रेक्षा है या उपमा है? जल्दी बताइए। हम्म हम्म यमक है? नो, ओके, कट कर दिया आपके कहने पर। रूपक है? किसी ने कहा हाँ। उत्प्रेक्षा, कोई कल्पना संभावना की जा रही है क्या? नो। क्या किसी की किसी से तुलना की जा रही है? वाचक शब्द हैं सा सी के जैसा सौ आदि? नो। देखते हैं कौन सा अलंकार है। बिल्कुल रूपक अलंकार दिया है इसमें, ठीक है। अगला प्रश्न है, कवि को कृष्ण के चेहरे पर फैली मुस्कान कैसी लग रही है? कवि ने उनकी मुस्कान को कैसा बताया है? किस तरह की मुस्कान है श्री कृष्ण की? फूल के समान या चंचल चंचल मछली के समान? आपने सुनी होगी ना छोटे में, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी, कुछ इस तरह से। चांदनी के समान या पवित्र जल के समान?
देखते हैं, चांदनी के समान। वेरी गुड, वेरी गुड। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए, जय जग मंदिर दीपक सुंदर में निहित अलंकार। जय जग मंदिर, आया कुछ याद? ज्यों त्यों, जानहु जनहु मानो मनहु, कुछ इस तरह से। क्या रूपक और यमक है? नो। क्या रूपक एवं अनुप्रास है? नो। क्या उत्प्रेक्षा एवं उपमा है? लगा देते हैं। क्या यमक और श्लेष है? किसी ने कहा हाँ, किसी ने ये वाला आंसर ज्यादा आ रहा है। अब देखते हैं आपका क्या सही जवाब है। जय जग मंदिर, जय जग मंदिर। देखिए, जा की आवृत्ति कारण अनुप्रास तो होगा ही, जहां कहीं वर्ण की आवृत्ति होगी वहां अनुप्रास तो होगा ही। तो आप पहले छांट लिया करो। और ऐसा नहीं है बेटा कि एक पंक्ति में एक ही अलंकार होता है, एक पंक्ति में कई अलंकार हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप अनुप्रास को ढूंढना शुरू किया करो। जहां कहीं कुछ रिपीट हो रहा है वर्ण तो वहां अनुप्रास तो होगा। अब इनमें देखिए कि सब में अनुप्रास कहाँ है, तो अनुप्रास तो सिर्फ खा में दिया है, उसके साथ रूपक है, तो बिल्कुल जय जग मंदिर दीपक सुंदर, दीपक सुंदर, दीपक की तरह कृष्ण को बता दिया है, उपमान और रूप में समान है। चलिए, बाल बालक रूपी आ, बालक रूपी वसंत का बिछौना बना है रुई से, मखमल से, ऊन से या पेड़ पौधों के नए नए कोपल के पत्तों से। बहुत सही, वेरी नाइस। घ। नेक्स्ट है, बालक रूपी वसंत के शरीर पर कैसा झबला है? ऊनी, सूती, फूलों रूपी या पत्तों रूपी? किसका उसने झिंगुला पहना हुआ है? यस, फूलों का। बहुत सही। नेक्स्ट है, बालक रूपी वसंत को झूला कौन झुला रहा है? तोता, कोयल, पवन या मोर? डाल पर बालक रूपी बसंत, कैसे हिलेगी डाल? क्या मोर उसको आकर हिलाएगा? तोता कहेगा मिट्ठू चित्रकोटी तब हिलेगी, या पवन हिलाएगी? हम्म, वेरी नाइस, पवन। ठीक है, अगला प्रश्न, वसंत डैश संतान है मदन महीप की, शरद ऋतु की, कंजकली नायिका की या गुलाब की? किसका पुत्र माना है वसंत को? हम्म, वेरी गुड, बहुत सही, मदन महीप की, कामदेव के पुत्र अर्थात राजकुमार की, छोटे से नन्हे से राजकुमार की भांति बालक वसंत को बताया है। अगला प्रश्न है, कृष्ण की छाती पर किसकी माला सुशोभित है? राजा थे, सामंत शाही थी, सोने की माला थी क्या? हीरे का हार, फूलों की माला या इन तीनों में से कोई नहीं? फूलों की माला। देखते हैं। वेरी गुड। अगला प्रश्न, कवि ने कामदेव के शिशु के रूप में किस ऋतु की कल्पना की है? ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु, वर्षा ऋतु या वसंत ऋतु? <laughs> बहुत सही, सबने सही जवाब दिया, बिल्कुल, क्योंकि ये जो है हमारी सवैया और कवित्त वो वसंत ऋतु के हैं, तो कवि ने वसंत ऋतु की ही तुलना की है। ठीक है, यस। तो ये रहे हमारे एमसीक्यूज। और अब आपसे फिर मैं वही कहने वाली हूं, बहुत प्यारी सी मीठी सी अच्छी सी बात कि बेटा Magnet Brains लाया है class six to twelfth education, स्कूली शिक्षा एकदम फ्री, एकदम मुफ्त, बेस्ट एजुकेशन, बेस्ट टीचर्स, और ना केवल हिंदी की शिक्षा बल्कि सभी विषयों की बेहतरीन शिक्षा, जिससे आप बेहतर से बेहतरीन बन सकते हैं। तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना नहीं भूलेंगे। प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.